Hello everyone, this is Anita and welcome back to my channel the knowledge ocean. आज की वीडियो में हम बात करेंगे भारत के सभी राज्यों के Chief Ministers की लेटेस्ट लिस्ट के विषय में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू, जो कि भारतीय जनता पार्टी से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 11 दिसंबर 2022 को। पंजाब के मुख्यमंत्री हैं श्री भगवंत सिंह मान, जो कि आम आदमी पार्टी से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 16 मार्च 2022 को। हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं श्री मनोहर लाल खट्टर, जो कि भारतीय जनता पार्टी से बिलोंग करते हैं और 27 अक्टूबर 2019 को उन्होंने एज अ चीफ मिनिस्टर शपथ ली। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी, जो कि भारतीय जनता पार्टी से बिलोंग रख करते हैं और 23 मार्च 2022 को उन्होंने एज अ चीफ मिनिस्टर शपथ ली। गुजरात के मुख्यमंत्री हैं श्री भूपेंद्र रजनीकांत पटेल, जो कि भारतीय जनता पार्टी से बिलोंग करते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 12 दिसंबर 2022 को। राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं श्री अशोक गहलोत, जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 17 दिसंबर 2018 को। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं श्री शिवराज सिंह चौहान, जो कि भारतीय जनता पार्टी से बिलोंग करते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 23 मार्च 2020 को। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं श्री एकनाथ शिंदे, जो कि शिवसेना से बिलोंग करते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 30 जून 2022 को। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं श्री योगी आदित्यनाथ जी, जो कि भारतीय जनता पार्टी से बिलोंग करते हैं और 25 मार्च 2022 को उन्होंने एज अ चीफ मिनिस्टर शपथ ली। बिहार के मुख्यमंत्री हैं श्री नीतीश कुमार, जो कि जनता दल यूनाइटेड से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 10 अगस्त 2022 को। झारखंड के मुख्यमंत्री हैं श्री हेमंत सोरेन, जो कि झारखंड मुक्ति मोर्चा से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 29 दिसंबर 2019 को। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं श्री भूपेश बघेल, जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 17 दिसंबर 2018 को। वेस्ट बंगाल के मुख्यमंत्री हैं श्री ममता बनर्जी, जो कि तृणमूल कांग्रेस से संबंध रखती हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 5 मई 2021 को। उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं श्री नवीन पटनायक, जो कि बीजू जनता दल से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 29 मई 2019 को। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं श्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी, जो कि वाई एस आर कांग्रेस पार्टी से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 30 मई 2019 को।
तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं श्री के चंद्रशेखर राव, जो कि भारत रक्षा समिति से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 13 दिसंबर 2018 को। गोवा के मुख्यमंत्री हैं श्री प्रमोद सावंत, जो कि भारतीय जनता पार्टी से संबंधित हैं और उन्होंने एज अ चीफ मिनिस्टर शपथ ली 19 मार्च 2019 को। कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं श्री सिद्धारमैया, जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 20 मई 2023 को। केरला के मुख्यमंत्री हैं श्री पिनाराई विजयन, जो कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 20 मई 2021 को। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं श्री एम के स्टालिन, जो कि डीएमके से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 7 मई 2021 को। सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं श्री प्रेम सिंह तमंग, जो कि एसकेएम यानी सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा से संबंध रखते हैं और उन्होंने एज अ चीफ मिनिस्टर शपथ ली 7 मई 2021 को। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं श्री पेमा खंडू, जो कि भारतीय जनता पार्टी से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली जुलाई 2016 में। आसाम के मुख्यमंत्री हैं हिमंता विश्वा शर्मा, जो कि भारतीय जनता पार्टी से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 10 मई 2021 को। नागालैंड के मुख्यमंत्री हैं श्री नाइफ्यू रियो, जो कि एनडीपीपी से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 8 मार्च 2018 को। मेघालय के मुख्यमंत्री हैं कॉनराड के संगमा, जो कि नेशनल पीपल्स पार्टी से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 6 मार्च 2018 को। मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं श्री एन बीरेन सिंह, जो कि भारतीय जनता पार्टी से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 21 मार्च 2022 को। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री हैं डॉक्टर मानिक शाह, जो कि भारतीय जनता पार्टी से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 15 मई 2022 को। मिजोरम के मुख्यमंत्री हैं श्री जोरामथांग, जो कि मिजो नेशनल फ्रंट से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 15 दिसंबर 2018 को। दिल्ली, जो कि एक यूनियन टेरिटरी है, यहाँ के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल हैं, जो कि आम आदमी पार्टी से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 16 फरवरी 2020 को। पांडिचेरी के मुख्यमंत्री हैं श्री एन रंगास्वामी, जो कि ऑल इंडियन एनआर कांग्रेस से संबंध रखते हैं और एज अ चीफ मिनिस्टर उन्होंने शपथ ली 7 मई 2021 को। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो बेनिफिशियल लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो बेनिफिशियल लगी है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.